IRM energy की पाँच परसेंट डिस्काउंट पर एंट्री ने किया निराश, बेच दें या अभी बने रहें। IRM energy investment strategy. Stock market की ताबड़तोड़ बिकवाली ने आज gas distribution company IRM energy की एंट्री बिगाड़ दी। इसके शेयर पाँच फीसदी डिस्काउंट पर लिस्ट हुए हैं और लिस्टिंग के बाद इसमें और दबाव दिखा। लिस्टिंग से पहले एनालिस्ट्स ने करीब दस फीसदी के लिस्टिंग गेन का अनुमान लगाया था क्योंकि इसके आईपीओ को शानदार रिस्पांस मिला था। जानिए अब डिस्काउंट लिस्टिंग के बाद क्या करना चाहिए। स्टॉक मार्केट की ताबड़तोड़ बिकवाली ने आज gas distribution company IRM energy की एंट्री बिगाड़ दी। इसके शेयर पाँच फीसदी डिस्काउंट पर लिस्ट हुए हैं और लिस्टिंग के बाद इसमें और दबाव दिखा। लिस्टिंग से पहले एनालिस्ट्स ने करीब 10 फीसदी के लिस्टिंग गेन का अनुमान लगाया था क्योंकि इसके 545 करोड़ रुपए के आईपीओ को शानदार रिस्पांस मिला था और ओवरऑल 27 गुना से अधिक सब्सक्राइब हुआ था। हालांकि कमजोर मार्केट सेंटिमेंट ने आईपीओ निवेशकों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। आईपीओ निवेशकों को यह शेयर पाँच सौ पाँच रुपए के भाव पर जारी हुआ था और बीएसई पर इसका सफर चार सौ उनासी रुपए पर शुरू हुआ। फिलहाल यह चार सौ बहत्तर दशमलव छह शून्य रुपए पर है, जबकि इंट्राडे में यह चार सौ पचास दशमलव शून्य पाँच रुपए तक टूट गया था। फिर क्या करें, बेच दें या अभी बने रहें? IRM Energy की पेरेंट कंपनी कैडिला फार्मा है, जिसकी इसमें उनचास दशमलव पाँच फीसदी हिस्सेदारी है। स्टॉक्सबॉक्स के रिसर्च एनालिस्ट अनुशी वखारिया के मुताबिक कैडिला फार्मा के चलते कंपनी को काफ़ी मदद मिली है, जैसे कि जिस सेक्टर में यह है उसमें भारी निवेश की जरूरत पड़ती है, लेकिन IRM Energy को इसमें कैडिला फार्मा की काफ़ी मदद मिली। अनुशी के मुताबिक नियम अनुकूल होने के चलते पीएनजी का दायरा बढ़ रहा है और कंपनी नए नए इलाकों में विस्तार कर रही है। उनका कहना है कि अगर वैल्यूएशन के हिसाब से भी देखें तो इसकी वैल्यू एकदम सही है और वित्त वर्ष 2023 की कमाई के हिसाब से 24.1 एक्स पी ई पर है, जबकि इंडस्ट्री एवरेज 43.9 एक्स है। ऐसे में उन्होंने निवेशकों को सलाह दी है कि जिन्हें इसके शेयर मिले हैं वह लॉन्ग टर्म के लिए इसमें निवेश बनाए रखें। IRM Energy में लगाएं चार सौ पचपन रुपए पर स्टॉप लॉस। स्वास्तिक इन्वेस्टमार्ट की हेड वेल्थ शिवानी न्याती के मुताबिक IRM energy city gas distribution segment में तेजी से आगे बढ़ रही है और इसका customer portfolio, distribution network diversified है और ग्राहकों के संबंध भी काफी मजबूत हैं। उनका मानना है कि देश में नेचुरल गैस की डिमांड बढ़ रही है तो इसका फायदा उठाने के लिए यह काफी मजबूत स्थिति में है। शिवानी के मुताबिक बाजार की मौजूदा गिरावट के चलते IRM Energy की लिस्टिंग कमजोर रही। उन्होंने निवेशकों को चार सौ पचपन रुपए के स्टॉप लॉस पर अपनी पोजीशन बनाए रखने की सलाह दी है। बता दें कि आज यह लेवल इंट्राडे में बीएसई पर ब्रेक हो गया था, लेकिन फिर यह रिकवर हो गया।